आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर हम अपने आईफोन में किसी भी ऐप को अगर हम लॉक करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं, या फिर हम अपने आईफोन के काफ़ी सारे ऐप्स को अगर हम लॉक करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं, इसी टॉपिक के बारे में इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन ऑल पर आप जरूर से क्लिक कर लीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंच सके। तो गाइस देखिए, उसके लिए यहाँ पर हमें अपने सर्च बार में चले जाना और यहाँ पर लिखा हुआ है ऐप लाइब्रेरी, यहाँ पर हमें सिंपल से सर्च कर लेना है शॉर्टकट्स। यहाँ पर हमें सबसे ऊपर एक शॉर्टकट्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर हमें इस तरीके से क्लिक कर लेना है। नीचे की साइड यहाँ पर लिखा हुआ है ऑटोमेशन, यहाँ पर ऑटोमेशन ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर ऊपर की साइड हमें एक प्लस का आइकन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर क्लिक कर लेना है। ऊपर की साइड यहाँ पर लिखा हुआ है क्रिएट पर्सनल ऑटोमेशन, यहाँ पर इस ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। बहुत सारे ऑप्शन हमें देखने को मिल जाएंगे। तो हमें यहाँ पर जाना है एप्स वाले ऑप्शन में, हमें ऐप का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर क्लिक कर लेना है। अभी यहाँ पर लिखा हुआ है is open और is close, तो हमें यहाँ पर is open पर क्लिक करके रखना है। ऊपर की साइड यहाँ पर लिखा हुआ है ऐप चूज, यहाँ पर क्लिक कर लेंगे। अब हमारे आईफोन में जितनी भी एप्लीकेशन इंस्टॉल्ड होंगी वो सब इस पेज में हमें देखने को मिल जाएंगी। तो किसी भी एक ऐप को अगर हम यहाँ पर या मल्टीपल ऐप्स को अगर हम लॉक करना चाहें तो लॉक कर सकते हैं। यहाँ पर हमें सेलेक्ट करके हम यहाँ पर काफी सारे एप्लीकेशंस को हम लॉक कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको लॉक करके दिखा देता हूँ अपने इंस्टाग्राम ऐप को। तो हम यहाँ पर अपने इंस्टाग्राम को सर्च कर लेंगे, यहाँ पर हम इस तरीके से क्लिक कर लेंगे, ऐप हमारा सेलेक्ट हो चुका है। उसके बाद डन ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है, ऐप हमारा सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर लिखा हुआ है add action, add action option पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर सर्च ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पर हमें सर्च कर लेना है टाइमर। यहाँ पर लिखा हुआ है स्टार्ट टाइमर, यहाँ पर हमने इस तरीके से क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर start timer for five minutes में हमें चले जाना है और यहाँ पर वन लिख देना है। मिनट्स पर क्लिक करके हमें सेकंड्स ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर लिखा हुआ है नेक्स्ट, नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमें एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है आस्क बिफोर रनिंग का, इसको हमें ऑफ कर लेना और नोटिफाई when run इस ऑप्शन को हमें इनेबल कर लेना है। उसके बाद हमें डन ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर हमारा जो काम है वो खत्म नहीं हुआ है, हमें फिर से सर्च बार में चले जाना और क्लॉक लिखकर सर्च कर देना है। यहाँ पर हमें टाइमर ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है और टाइमर में हमें वन सेकेंड करके यहाँ पर when timer ends में स्टॉप प्लेइंग इस लास्ट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर देना। उसके बाद सेट ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। अब हमारा जो काम है वो खत्म हो चुका है। अब इस ऐप में मैंने इंस्टाग्राम में लॉक लगाया था तो हम यहाँ पर क्लिक कर लेंगे इस तरीके से। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो इस तरीके से लॉक लग चुका है। अब इसको अगर हम स्वाइप करना चाहें और जो भी हमारा पासकोड है पासकोड को फिल करके हम अपने ऐप को अनलॉक कर सकते हैं, या फिर हम फ़ोन को स्विच ऑफ करेंगे और फेस आईडी से अगर हम इसको अनलॉक करना चाहें तो फेस आईडी से भी हम इसको अनलॉक कर सकते हैं। आप देख सकते हो फेस आईडी से ये अनलॉक हो चुका है हमारा ऐप। तो बस गाइज यही थी आज की वीडियो। इसी तरीके से आप भी बड़ी आसानी से मेरे बताओ इस तरीके से आप अपने आईफोन में आईओएस सिस्टम में आप किसी भी ऐप को आप लॉक कर सकते हैं, या फिर मल्टीपल ऐप्स को आप लॉक करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। फेस आईडी पासवर्ड से आप इसको ओपन कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पर आप जरूर क्लिक कर लेना। Thank you.